Hello everyone, welcome on this channel. So मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और खूब सारी प्रैक्टिस कर रहे होंगे। सो, जैसा कि आपको पता है कि जो आज हमने topic स्टार्ट किया that is cube. So basically अगर मैं बात करूं कि cube topic जो है वो किन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, सो, वैसे तो बहुत सारे एग्जाम्स में जिनमें जिसमें इनके क्वेश्चंस आते हैं, बट मेनली ये आता है SSC में, और जिसका वेटेज होता है वो ये होता है कि आप दो से तीन क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अब देखिए cube क्या होता है, इसमें दो टाइप के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। एक जो बेस होगा Cutting of Cube पर, एक जो बेस होगा Painting of Cube. Cube भी या Cuboid दोनों ही आते हैं। अब क्या होता है कि जो मेन है वो आता है पेंटिंग सेक्शन से। सो, क्या होता है, हम कई बार क्या करते हैं Cutting वाले पार्ट को बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, बट ऐसा नहीं है, हमको समझना सब है। एग्जाम्स में जो आ जाए वो ठीक है, बट हम कुछ प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि यही आएगा। कई बार ऐसा होता है कि बिल्कुल डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आ गए। सो, हम समझेंगे सब। और Cutting तो बहुत ही ईजी है, मतलब अगर आपने कभी ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं तो भी, नहीं किए तो भी, आप एपिसोड जब आप देखेंगे, सारे जो एपिसोड्स आप देखेंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और हाँ, cube में क्या होता है बेसिकली, देखिए दो टाइप के पर्सन्स होते हैं। एक तो वो जिनको ये topic बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, तो वो दो तीन क्वेश्चन के चक्कर में क्या करते हैं, topic ही छोड़ देते हैं कि चलो छोड़ो। एक वो होते हैं जो सोचते हैं कि नहीं ये topic तो उनका क्या है, फेवरेट है, और क्वेश्चन क्यों नहीं आ रहे इस topic से। सो, मुझे पूरी उम्मीद है कि जब ये पूरा आपका सीरीज़ ख़त्म होगा, cube का पूरा सीरीज़ ख़त्म होगा from episode one to last episode, तब तक आपका ये topic क्या होगा, फेवरेट हो जाएगा। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब आप सारे ही एपिसोड देखें। ऐसा नहीं कि कोई एपिसोड मिस कर दिया, कोई एपिसोड देखा, कोई नहीं देखा, आधा अधूरा देख के छोड़ दिया, नहीं। पूरा बिगनिंग से लेके पूरा एंड तक देखें, अच्छे से देखें और प्रैक्टिस, प्रैक्टिस मेन है, खूब सारे प्रैक्टिस करें तो मैं श्योर हूँ कि ऐसा होगा कि एंड आते आते इस topic पर आपका इतना अच्छा खासा कमांड आ जाएगा कि आपको जब भी कोई भी एग्ज़ाम आपने दिया और उसमें cube के क्वेश्चन आए तो आप डेफिनेटली उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे आराम से। और हाँ, इतना इजी topic है कि आप आराम से एक मिनट में तो आप चार पांच क्वेश्चन आराम से, मतलब इससे ज़्यादा भी कर सकते हैं, मतलब मैं तो ये कह रही हूँ मिनिमम चार पांच क्वेश्चन आप कर लेंगे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं स्ट्रक्चर ऑफ cube की, कि जो cube है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। सो बेसिकली आपको बेसिक तो पता ही है कि cube में क्या होता है, लेंथ होता है, ब्रेथ होता है और क्या होता है, हाइट होता है। जैसे देख सकते हैं कि ये जो है ये हमारा क्या हो गया, हाइट हो गया, एंड this one ये हो गया हमारा ब्रेथ, एंड यहाँ पर ये जो है ये हमारा क्या हो गया, लेंथ। ये तो बेसिक सभी को पता होता है। इसके अलावा क्या होता है कि cube में क्या होते हैं, कॉर्नर्स होते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, a cube has eight corners. So कुछ इस टाइप का फिगर होता है और कुछ टाइप इस टाइप के होते हैं कॉर्नर्स। कितने कॉर्नर्स होते हैं, एट। जैसा आप देख सकते हैं यहाँ टोटल कितने कॉर्नर्स हैं, एट। सो यहाँ देखिए क्या लिखा है, the corner points are called vertices, there are four vertices on the top face and four more on the bottom face. जैसे देखिए ये एक कॉर्नर हो गया, देन ये एक कॉर्नर हो गया, देन ये एक कॉर्नर हो गया, देन ये एक कॉर्नर हो गया। सो टॉप फेस पे कितने हो गए? चार कॉर्नर्स। सिमिलरली ये एक कॉर्नर, देन ये एक कॉर्नर, देन ये एक कॉर्नर, देन ये एक कॉर्नर। सो बॉटम पे भी क्या हो गए? चार कॉर्नर्स। सो टोटल कितने कॉर्नर्स हो गए? एट कॉर्नर्स। नेक्स्ट अब बात करते हैं, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, cube has twelve edges. So cube में क्या होते हैं? टोटल ट्वेल्व एजेस होते हैं। एज होता क्या है? The line which connects the two vertices is called edges. मतलब कि जैसे दो कॉर्नर्स हैं, जैसे आपको पता है कि ये दोनों क्या हैं, कॉर्नर्स हैं, और इन कॉर्नर को जो लाइन ऐसे जोड़ती है उसको क्या बोलते हैं, एक एज बोलते हैं। और टोटल कितनी एजेस होती हैं? ट्वेल्व। जैसे देखें, एक आपको एज यहाँ दिख रही है वन, देन यहाँ पे आपको दिख रही है two, second edge, then third, then four, then five, then six, then seven, then eight, then nine, then ten, eleven and twelve. So total कितनी एजेस होती हैं? ट्वेल्व एजेस होती हैं। एंड नेक्स्ट क्या होता है कि cube में क्या होते हैं? सिक्स फेसेस। जो टोटल फेसेस होते हैं cube में कितने होते हैं? सिक्स होते हैं। कैसे? जैसे देखिए यहाँ पे ये टॉप फेस हो गया, ये फ्रंट फेस हो गया, ये बॉटम फेस हो गया, ये दोनों साइड्स हो गए एंड वो बैक साइड। सो टोटल कितने फेसेस होते हैं? सिक्स फेसेस होते हैं। सो ये तो बेसिक cube का स्ट्रक्चर है जहाँ पे क्या होते हैं, एट कॉर्नर्स होते हैं, ट्वेल्व एजेस होते हैं एंड सिक्स क्या होते हैं, फेसेस। अब इस पे क्वेश्चन कैसे आता है देखते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं विथ Cutting of Cube. तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बेसिकली दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, एक होते हैं जो Cutting of Cube या Cuboid इस पर बेसिस होते हैं, एक होते हैं Painting पर। सो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं Cutting of Cube पे बात। सो Cutting की अगर मैं बात करूँ, एक बेसिक हम पहले समझते हैं कि क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे देखिए दे रखा है, if one cut is to be mark on a cube then how many minimum and maximum number of cube pieces we can obtain. Suppose मान लें एक cube हमको दे रखा है ऐसा, ठीक है, ये हमारा एक cube है। अब मान लो मैंने आपसे कहा कि इस पे एक वन कट लगाना है। सो वन कट कैसे हो सकता है? मैं ऐसे कर सकती हूँ, ठीक है, या वो वन कट कैसे हो सकता है, या वो वन कट कैसे हो सकता है, ऐसे हो सकता है। बट चाहे मैं ये फर्स्ट कैटेगरी लूँ, चाहे मैं सेकंड कैटेगरी लूँ, पीसेस कितने मिल रहे हैं? पीसेस मुझे कितने मिल रहे हैं? दो ही मिल रहे हैं ना, ये one and second piece. Similarly ये वन एंड सेकेंड पीस। मतलब जब हमें cube में सिर्फ एक कट लगाना होता है तो हमको मैक्सिमम या मिनिमम कितना पीस मिलेगा? दो ही मिलेगा ना। क्यों? आप ऐसे इमेजिन करें कि एप्पल है, अब उस एप्पल को आप कैसे भी कट करो, चाहे कैसे भी काटो, अगर सिर्फ कहना है कि सिर्फ एक ही बार कट होना चाहिए, सो कितना मिलेगा? दो ही पीस मिलेंगे ना। सो मतलब इतना तो श्योर है कि जब भी हम cube में एक कट लगाते हैं, पीस क्या होता है, हमेशा उससे एक ज़्यादा तो मिलता ही है। अब नेक्स्ट देखें, यहाँ पे कह रहा है दो कट्स लगाओ, दो कट्स लगाओ और वापस से वही बात कि मिनिमम और maximum number of cube pieces we can obtain. अब मान लें वापस से अगर मैं देखूं, अगर मैं कहूँ कि सिंपली मैंने क्या किया, ऐसे दो कट लगा दिए यूँ, सो कितने पीसेस मिल रहे हैं? थ्री पीसेस मिल रहे हैं, वन टू थ्री। अगर मान लो मैं कहूँ कि चलो थोड़ा डिफरेंट टाइप का कट लगाते हैं, अगर मैं कहूँ कि ऐसा कट लगा दिया, यूँ काट दिया, वर्टिकली काट दिया, तो भी कितने पीसेस मिलेंगे? थ्री मिल रहे हैं, थ्री मिल रहे हैं। लेकिन एक और पॉसिबिलिटी बन रही है, अगर अब मैं कहूँ कि चलो एक तो ऐसे कर दिया और एक ऐसे कर दिया, तब कितने मिल रहे हैं? वन टू थ्री फोर। मतलब कि मिनिमम हमें कितने पीसेस मिले? मिनिमम हमको मिले थ्री पीसेस। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन दे रखा है minimum and maximum. So minimum हम कह सकते हैं थ्री पीसेस। क्यों थ्री पीसेस? क्योंकि अगर नंबर ऑफ कट्स है टू, नंबर ऑफ कट्स है टू, तो पीस क्या होगा? हमेशा उससे एक ज़्यादा तो मिलेगा ही ना। सो एटलीस्ट कितना होगा? Two plus one three. But maximum में हमारा आंसर क्या आ गया? फोर आ गया। बट अगर अब क्वेश्चन में आ गया five cuts, six cuts, eleven cuts, ten cuts, so हम इतना कितना ट्राई करेंगे, तब तो हमारा बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। एक ही क्वेश्चन हमारा आधा घंटा लग जाएगा, इतनी सारी पॉसिबिलिटी बनानी पड़ेगी। सो इस टाइप के क्वेश्चन के लिए क्या करें, जैसे देखिए यहाँ पे हमको दे रखा है फाइव कट्स। अब हमें क्या करना है, सिंपल सी ट्रिक है, इसको क्या करना है, थ्री पार्ट्स में डिवाइड करना है। लेकिन जब थ्री पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो ऐसा हमारा एक रूल है कि जो गैप है, या तो तीनों नंबर्स के बीच में गैप क्या हो, ज़ीरो हो, या तो क्या हो, वन हो, वन से ज़्यादा ना हो। मतलब फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ four plus one plus zero, so ये आइडियल केस नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे gap between four and one, gap between four and zero क्या हो गया, मोर देन वन हो गया। आइडियल केस क्या होगा कि मैं इसको कैसे ब्रेक करूं, two plus two plus one. वापस समझें, जो भी नंबर ऑफ कट्स गिवन है उसको थ्री पार्ट्स में ब्रेक करना है। क्यों थ्री पार्ट्स में ब्रेक करना है? क्योंकि लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट के फॉर्मेट में कैसे ब्रेक करना है कि जो बीच का गैप हो वो क्या हो, कम से कम, कम से कम मतलब या तो ज़ीरो हो या तो क्या हो, वन हो, वन से ज़्यादा ना हो। मतलब जैसे यहाँ देखिए टू और टू के बीच का गैप कितना है, ज़ीरो। टू और वन के बीच का गैप कितना है, वन। लेकिन से फॉर एग्जांपल four plus one plus zero नहीं चलेगा। अगर मैं कहूँ three plus two plus zero, ये भी नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि थ्री और ज़ीरो और टू और ज़ीरो के बीच का गैप भी क्या हो रहा है, वन से ज़्यादा। तो मतलब गैप क्या होना चाहिए, या तो ज़ीरो हो या तो वन हो। अब जब इसको ब्रेक कर लिया तो क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप समझे। नेक्स्ट स्टेप भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता है कि कट से पीसेस क्या होते हैं, हमेशा एक ज़्यादा मिलते हैं, ये चीज़ हमको पता है। सो अगर टू कट होगा तो पीसेस उससे एक ज़्यादा होंगे, टू कट होगा तो पीसेस उससे एक ज़्यादा होंगे, वन कट होगा तो भी पीसेस उससे क्या होंगे, एक ज़्यादा होंगे। अब इसको ऐड कर लो, two plus one three, two plus one three, one plus one two, और ये क्या आ गया हमारा length into breadth into height. So three into three into two, so three into three क्या हो गया नाइन, नाइन इंटू टू क्या हो गया एटीन, एटीन पीसेस।
ये जो हमने निकाला, ये हमने निकाला मैक्सिमम, ये हमने निकाला मैक्सिमम कि अगर फाइव कट्स होगा तो मैक्सिमम हमको एटीन पीसेज ही मिल सकते हैं। अब मिनिमम कितना होगा? मिनिमम क्या होगा? मिनिमम तो सिंपली क्या हो जाएगा, फाइव प्लस वन, सिक्स पीसेस, यही होगा ना भाई। मिनिमम में क्या करना है, याद करें मैंने आपको अभी क्या बताया कि मिनिमम में क्या करना है, सिंपली जो नंबर ऑफ कट्स होंगे उससे एक ज़्यादा ही मिलेगा। सो मिनिमम में क्या है, सिंपली जो भी हमें नंबर ऑफ कट्स गिवन है उसमें क्या कर दें, प्लस वन, ये हो गया मिनिमम। तो मतलब अगर फाइव कट करेंगे, चाहे वर्टिकली करें, चाहे डायगनली करें, चाहे हॉरिजॉन्टली करें, हमें क्या होगा, एक उससे ज़्यादा ही मिलेगा ना। सो मिनिमम क्या हो गया, number of cuts plus one. But maximum वापस से समझें, कट्स को क्या करना है, थ्री पार्ट्स में ब्रेक करना है, फिर ब्रेक करने के बाद क्या करना है, सब में प्लस वन करना है और उसको किसमें कन्वर्ट करना है, मल्टीप्लिकेशन में। और ब्रेक करने का सबसे इंपॉर्टेंट रूल क्या है कि जो गैप हो या तो वो क्या हो, ज़ीरो हो, या तो क्या हो, वन हो, उससे ज़्यादा नहीं चाहिए। एक और क्वेश्चन करते हैं, फिर ये अच्छे से समझ में आएगा। देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है इलेवन कट्स। पॉज करें वीडियो, खुद करें सॉल्व, फिर चेक करें कि आपका आंसर मेरे आंसर से मैच कर रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ देखें इलेवन कट्स, अब इलेवन कट्स हैं, इसको हम कैसे ब्रेक कर सकते हैं, कैसे ब्रेक कर सकते हैं, four plus four plus three, four plus four eight plus three eleven. अब क्या करना है हमको, सब में plus one, so plus one किया, four plus one five, four plus one five, three plus one four. क्या करना है हमको, मल्टीप्लिकेशन में convert. So five into five into four, five into five क्या होगा, twenty five, and twenty five into four hundred pieces. और ये हंड्रेड पीसेस क्या है, मैक्सिमम। अगर एग्जाम में आपसे मैक्सिमम पूछेगा तो आंसर क्या आएगा, हंड्रेड पीसेस। और मिनिमम के लिए याद रखें वापस से, मिनिमम के लिए क्या था कि number of cuts, number of cuts plus one. So यहाँ नंबर ऑफ कट्स कितने गिवन है हमको, इलेवन। सो इलेवन प्लस वन कितना आ गया, twelve. So for minimum answer is twelve, for maximum answer is hundred. अब इसी टाइप पर अगला क्वेश्चन भी देखते हैं, लेकिन उसमें देखिए दूसरी चीज़ है। अब उसमें क्या कह रहा है, how many minimum and maximum number of cuts are required for 150 pieces of cubes. अब इसमें हमको पीसेस गिवन है, हमें क्या निकालना है, कट्स निकालना है। प्रीवियस क्वेश्चन में क्या था, कट्स गिवन था, हमको क्या निकालना था, minimum and maximum number of pieces. अब इसमें क्या कह रहा है कि 150 तो हमारे पास पीसेस हैं, हमको पता है कि एक cube है उसमें 150 पीसेस हैं, हमको निकालना है मिनिमम एंड मैक्सिमम कट्स। सबसे पहले अगर मैं बात करूं मैक्सिमम कट्स, मैक्सिमम कट्स कितना हो जाएगा? मैक्सिमम कट्स क्या हो जाएगा? अब याद करें प्रीवियस क्वेश्चन हमने क्या किया था? प्रीवियस क्वेश्चन में हमने मिनिमम जो पीसेस निकाले थे वो कैसे निकाले थे? Number of cuts plus one, मतलब पीसेस क्या आ सकते हैं? पीसेस हमेशा कट से एक ज़्यादा आते हैं। सो यहाँ मैक्सिमम कट्स हम कितना लगा सकते हैं? 149 लगा सकते हैं क्या? बिल्कुल लगा सकते हैं। अगर मैं कहूँ 149 से वर्टिकली कट कर दें, सिर्फ वर्टिकली कट कर दें, सो क्या होगा? उससे पीस एक ज़्यादा मिलेगा। मतलब 149 अगर कट हुआ सो उससे एक ज़्यादा पीस मिल गया। सो फॉर मैक्सिमम कट्स हमें क्या करना है? Number of, number of pieces minus one. तो अगर हमको जो भी नंबर ऑफ पीसेस दे रखे उसमें माइनस वन कर देंगे, हमको क्या मिलेगा? मैक्सिमम कट्स। तो मैक्सिमम कट्स कितने आ गए यहाँ पे? 149। अब बात करते हैं हम यहाँ पे मिनिमम कट्स की। मिनिमम कट्स कैसे निकालेंगे? मिनिमम कट्स निकालने के लिए यहाँ थोड़ा दूसरा तरीका है। क्या करना होगा, जो नंबर हमको गिवन है हम उसका एलसीएम लेंगे। अब हमको 150 गिवन है, 150 का एलसीएम लेंगे और स्टार्ट करेंगे स्मॉलेस्ट नंबर से, 2 से स्टार्ट करेंगे। सो क्या आएगा यहाँ पर? 75, फिर 3 से लें, क्या आ जाएगा यहाँ पर? 25, फिर 5 एंड लास्ट में भी क्या आ गया? 5। ये चार नंबर्स हैं, 2 3 5 5, इसको हमें 3 में ब्रेक करना है। अब देखिए कैसे ब्रेक करना है कि जो इनके बीच का गैप हो वो क्या हो, कम से कम हो। लेकिन यहाँ कम से कम 0 और 1 रिक्वायर्ड नहीं है, मतलब 0 और 1 हो तो आइडियल सिचुएशन है, बट अगर 0 1 नहीं भी हो पा रहा है तो भी चलेगा। मतलब फॉर एग्जाम्पल अगर कभी प्राइम नंबर फंस गया तो प्राइम नंबर को हम क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते। सो मतलब हमें करना ये है कि जो नंबर्स को हमें ब्रेक करना है, ऐसे ब्रेक करना है कि जो गैप हो वो कम से कम हो। अगर 0 1 हो रहा है तो बेस्ट है, बट अगर नहीं हो पा रहा है तो कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बस कम से कम होना चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूँ एक हम कर सकते हैं कि 25 इंटू थ्री इंटू टू, एक ये हो सकता है कि five into five twenty five into three into two, एक हो सकता है 15 इंटू फाइव इंटू टू, एक हो सकता है 10 इंटू फाइव इंटू थ्री, एक हो सकता है 6 इंटू फाइव इंटू फाइव। अब अगर मैं आपसे कहूँ इसमें बेस्ट कौन सा है, जिसमें सबसे कम गैप है, जिसमें सबसे कम गैप है वो कौन सा है? लास्ट वाला, 6 इंटू फाइव इंटू फाइव, मतलब 6 और 5 के बीच का गैप कितना हुआ? 1 हुआ। 6 और 5 और 5 के बीच का गैप कितना हो गया? 0। बट अगर सपोज ऐसा नहीं हो पाता, मान लें अगर हमारे पास सिर्फ ये तीन ही ऑप्शन होते, नीचे वाला नहीं होता, सो फिर हम उसके अकॉर्डिंग देखते हैं कि सबसे जो कम गैप जिस ऑप्शन में है हम उसको पिक कर दे। बट हमें यहाँ सबसे कम गैप मिल रहा है 6, 5 और 5 में। सो अब यहाँ पे हमको दे रखा है 6 into five into five. Previous question हमने क्या किया था, हमने क्या किया था, प्लस वन किया था, तो इसमें क्या करेंगे, minus one. So minus one minus one minus one, Six minus one five, five minus one four, five minus one four. हमने क्या किया था, प्लस को कन्वर्ट किया था मल्टीप्लिकेशन में, मल्टीप्लिकेशन को किसमें कन्वर्ट करेंगे, प्लस में। So plus plus, so five plus four nine, nine plus four is thirteen. So ये आ गया हमारा आंसर। मतलब हमको मैक्सिमम कितने कट्स लगाने पड़ रहे हैं, 149, बट हमको मिनिमम कितने कट्स लगाने पड़ रहे हैं, 13 ओनली। और बेटर तरीके से समझेंगे, एक अगला क्वेश्चन भी करते हैं, आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ हमें निकालना है same minimum and maximum number of cuts और कितने पीसेस दे रखे हैं, 200 पीसेस। सो अगर 200 पीसेस हैं तो सबसे पहले, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ मैक्सिमम कट्स कितना होगा, मैक्सिमम कट्स आप सभी पता है मैक्सिमम कट्स कितना हो जाएगा, सिंपली 199। हमको पता ही है कि मैक्सिमम का क्या है, number of pieces minus one. And minimum के लिए हम क्या करें, हम एलसीएम लेंगे। अगर हम 200 का एलसीएम लें, अगेन स्टार्ट करते हैं with the smallest number which is 200 आ गया यहाँ पर, ठीक है। फिर उसके बाद 50, फिर उसके बाद 25, फिर उसके बाद 5 एंड then अब हमको वापस से इनको क्या करना है, ब्रेक करना है। क्या बेस्ट पॉसिबिलिटी हो सकती है, जैसे अगर हम देखें two into two four, four into two eight, eight into five into five, यही बेस्ट पॉसिबिलिटी है। बिकॉज और कुछ अगर हम देखें नेक्स्ट क्या है, ये हो सकता है two into two four, four into ये कर सकते हैं, अ, फाइव इंटू टू टेन। क्या ये बेस्ट पॉसिबिलिटी है as compare to the previous one? No. यहाँ पे एटलीस्ट इनके बीच गैप हमें ज़ीरो मिल रहा है। सो हम ऊपर वाले ही ऑप्शन को पिक करेंगे and eight into five into five, क्या करना है हमको इसमें माइनस वन करना है, minus one minus one minus one, यहाँ आ गया सेवन, यहाँ आ गया फोर, यहाँ आ गया फोर, ऐड कर दें सब में, seven plus four eleven, eleven plus four fifteen, मतलब मैक्सिमम कट्स हमको कितना मिल रहा है 199 एंड मिनिमम, मिनिमम कट्स कितना मिल रहा है हमको जस्ट 15। सो, जैसा कि आपने देखा कि Cutting of Cube के क्वेश्चन इतने सिंपल थे, कुछ ऐसा नहीं था। सिंपल हमने क्या समझा कि minimum and maximum number of cuts जब हमको निकालना होता है पीसेस के बेसिस पे, या minimum and maximum number of pieces निकालना होता है कट्स के बेसिस पे, और दोनों ही क्या है एकदम बेसिक है। सो, कभी भी आपको एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे तो आप आराम से 5-10 सेकेंड के अंदर तो आपका क्वेश्चन क्या होगा, सॉल्व हो जाएगा। सो नेक्स्ट एपिसोड भी होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में भी हम Cutting of Cubes के ही कुछ और डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। सो मिस मत करिएगा। आज का एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और साथ ही साथ आप कमेंट बॉक्स में अपने डाउट भी पूछ सकते हैं। कोई डाउट है या आपको प्रैक्टिस करने के लिए कुछ क्वेश्चन चाहिए तो आप कुछ भी आपकी जो भी क्वेरीज हैं आप वो भी क्या कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको खूब सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे। सो बने रहिए इस चैनल के साथ, जल्दी मिलते हैं हम अगले एपिसोड में। तब तक के लिए good bye everyone and take care.